हेलो एंड welcome everyone, आप सब कैसे हैं? आपके लिए Chitrakadi Vati लेके आया हूँ। ये बैद्यनाथ का प्रोडक्ट है। आपको बता देता हूँ, बैद्यनाथ प्रोड्यूस करता है, पतंजलि, दिव्या फार्मेसी, हिमालय, बहुत सारी कंपनी इसका निर्माण करती हैं और मैन्युफैक्चर करती हैं। तो इस वीडियो में आपको Chitrakadi Vati के फ़ायदे बताने वाला हूँ, नुकसान बताने वाला हूँ, इसकी विधि क्या रहेगी, कैसे क्या Dosage रहेगी, किस प्राइस में अवेल कर सकते हैं, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो अंत तक ज़रूर बने रहेगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पे हिट कर दें ताकि नोटिफिकेशन के द्वारा आप तक सारी वीडियोस पहुंच सकें। अब बताता हूं मैं, Chitrakadi Vati एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है जो कि नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है, हर्बल फॉर्मुलेशन से बना हुआ है। Chitrakadi Vati को चित्रकटी, चित्रकटी गुटिका के नाम से भी जाना जाता है, जो कि आपके, आपके डाइजेशन को हील करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी है। अब बात कर लेते हैं Chitrakadi Vati के फ़ायदों के बारे में। तो पहला जो फ़ायदा है, आपकी बॉडी में जो आमा का फॉर्मेशन होता है, आमा बेसिकली टॉक्सिक होते हैं जो कि आपके अनडाइजेशन की वजह से बॉडी के अंदर बढ़ते जाते हैं और वो एक टाइम के बाद वो बॉडी में बहुत ज़्यादा दिक्कत कर देते हैं, एसिडिटी हो जाती है बॉडी के अंदर, आपके न्यूट्रिशन जो होते हैं वो प्रॉपरली वो एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाती बॉडी और साथ ही साथ आपका मेटाबॉलिज्म भी स्लो हो जाता है। तो वो उसको आमा, आमा की फॉर्मेशन को कम करती है, जिससे आपका जो ओवरऑल हेल्थ है, आपका जो स्टमक इश्यूज़ हैं, एब्डोमिनल इश्यूज़ हैं, वो ठीक होते हैं। अगला जो यूज़ है इसका एब्डोमिनल पेन। तो एब्डोमिनल पेन बहुत ज़्यादा कारणों की वजह से होता है, आपका, आपके गैस बनने की वजह से, एसिडिटी बनने की वजह से, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, कॉन्स्टिपेशन की वजह से एब्डोमिनल पेन हो सकता है। तो उस एब्डोमिनल पेन के अंदर बहुत ज़्यादा आपको रिलैक्स करवाती है, रिलीव करवाती है उससे। कॉन्स्टिपेशन अगला यूज़ इसका। कॉन्स्टिपेशन सारी प्रॉब्लम्स की जड़ है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है तो कहीं ना कहीं आप अपने आप, आप बेसिकली इनवाइट कर रहे हैं बीमारियों को आपकी बॉडी के अंदर रहने के लिए। तो कॉन्स्टिपेशन है उसका ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको नेचुरल इंटेक करना पड़ेगा सारी चीज़ों का, आपको बाहर का खाना, फास्ट फूड बंद करना पड़ेगा, आपको लिमिटेड चीज़ों पे आ जाना पड़ेगा और अच्छी चीज़ें जैसे कि ग्रीन वेजिटेबल्स और अच्छी चीज़ें जैसे कोई भी न्यूट्रिशन फ्रूट हो गया या ये इस डाइट पे रहना पड़ेगा और रोटी का जो सेवन थोड़ा कम करना पड़ेगा। अगर आप मैदा का सेवन कर रहे हैं तो बिल्कुल ही बंद करना पड़ेगा। अगला जो यूज़ है इंटॉक्सिफिकेशन में यूज़ होता है, शोधना में इसका इस्तेमाल किया जाता है। शोधना का मतलब इंटॉक्सिफिकेशन है। तो आपकी बॉडी के आपकी बॉडी के अंदर जितने भी टॉक्सिक प्रोड्यूस हो रहे हैं उनको टॉक्सिक को बाहर निकालना आपकी बॉडी नेचुरली करती है, बट कई बार किसी कारणवश आपकी जो बॉडी के अंदर टॉक्सिक जो होते हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तब उसके लिए आपको सपोर्ट देना पड़ता है। बट हाँ, आप अगर आयुर्वेदिक तरीके से जाएंगे तो आपको कोई Side effects नहीं होगा और लॉन्ग टाइम तक इफेक्ट इसके बने रहेंगे और पूरी तरह जड़ से जड़ से इलाज करती है आयुर्वेदिक चीज़ें। तो आप ज़रूर इसको लीजिए अपने इंटॉक्सिफिकेशन के लिए।
अगला यू यूज़ है इसका वो पाचन क्रिया, पचाना, आपके पाचन क्रिया को जो इसको स्पीड अप करती है, जिससे कि आपका जो फूड है वो डिवाइड हो जाए और एनर्जी में कन्वर्ट हो जाए और कुछ भी टॉक्सिक बन रहा है तो फटाफट वो बॉडी से बाहर निकले और आपकी बॉडी जो भी न्यूट्रिशनल फैक्ट्स हैं आपके फूड में वो सब गेन कर सके, एक्सट्रैक्ट कर सके। उसका अगला यूज़ है आपका जो मेटाबॉलिज्म एड करता है, ठीक करता है उसको मेटाबॉलिज्म को। अगर आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाएगा तो आप समझ लीजिए आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं, आप गैस, एसिडिटी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स उसका शिकार हो सकते हैं। तो आपको अपना मेटाबॉलिज्म हमेशा ही एक्टिव रखना है, जिसके लिए आप बहुत सारी चीज़ें और भी कर सकते हैं, जैसे कि आप बाहर का खाना अवॉइड करें। अगर आपको इतना ज़्यादा पसंद है तो टाइम बना लें मंथ का या फिर वीक का कि आपको वीक में एक ही बार बाहर का खाना या मंथ में दो या तीन बार ही बाहर का खा सकते हैं। बट ये नहीं कि आप डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, जिससे आपका मेटाबॉलिज्म बर्बाद हो जाएगा। और साथ ही साथ पानी का इंटेक आपको प्रॉपर रखना है, अपने वेट के हिसाब से आप पानी का इंटेक लीजिए। अब बात कर लेते हैं अगला जो यूज़ है इसका, वो आपका है वटा, कपा और पित्ता दोषा में इसका इस्तेमाल किया जाता है, उससे आपको निकालने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये थे इसके फ़ायदे, बेनिफिट्स मैंने आपको बताया, Uses बताया। अब साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। आयुर्वेदिक प्रोडक्ट में साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, जो भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो आपकी बॉडी हीट करती है, ये साइड इफ़ेक्ट होता है। आपको लिमिटेड क्वांटिटी में इसका इस्तेमाल करना है, ये ध्यान रखना है। अगर आप लिमिटेड क्वांटिटी में लिमिटेड टाइम के लिए यूज़ करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा, अगर आप ज़्यादा यूज़ करेंगे तो साइड इफ़ेक्ट होने ही होने हैं। तो आप समझ जाइए इस चीज़ को। अब बात कर लेते हैं प्रोडक्ट के ऊपर जो इन्फॉर्मेशन मेंशन आप देख पा रहे हैं, इसमें Dosage भी मेंशन है, एक से दो टैबलेट। ये च्यूएबल टैबलेट होती है, आपको दिन में दो बार लेनी है और या फिर आपका जैसा फिजिशियन बता रहा है, बट हाँ दो बार इज़ सफिशेंट कि आप डे में लें एक से दो टैबलेट। बट ये च्यूएबल होती हैं, आपको कड़वा लगेगा क्योंकि इसके अंदर जिस भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं वो सब कड़वे होते हैं टेस्ट में, तो आप ध्यान रखिए थोड़ा कड़वा लगेगा, बट हाँ आप च्यू कर सकते हैं, मतलब इतना भी ज़्यादा कड़वा नहीं है कि आपको वॉमिट आ जाएगी। तो ये थे इसकी Dosage और मैंने आपको बता दिया कैसे आपको लेना है। तो प्राइस की बात कर लेते हैं। प्राइस जो है वो इस प्रोडक्ट का आप देख पा रहे हैं, प्रोडक्ट के पीछे जो प्राइस मेंशन है सेवेंटी सेवन रुपीज़ है और आप इसे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड से परचेज़ कर सकते हैं। एटी टैबलेट की क्वांटिटी में ये आता है। तो कैसा लगा ये प्रोडक्ट का रिव्यू? रिव्यूज़ मैं बताया था, रेटिंग्स बताया था बेसिकली आपको। रेटिंग्स काफ़ी अच्छी हैं, लोगों को फ़ायदा हुआ है, लोग यूज़ करते हैं अपने अपने एपेटाइट गेन करने के लिए, एब्डोमिनल जो पे, पेन होता है या फिर उनकी बॉडी में टॉक्सिक टॉक्सिक बहुत ज़्यादा होता है, इंटॉक्सिफिकेशन के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग, Chitrakadi Vati के रिगार्डिंग, तो प्लीज़ कमेंट में मेंशन कीजिए, मैं उस कमेंट को पढ़ के as soon as possible reply देना पूरा ट्राई करूँगा। वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।